यहाँ पे गेम हो रहा है ना, चैंपियनशिप गेम।
अरे यार एक शॉट में
कौन जीत रहा है कौन हार रहा है?
अभी तो मैच चालू ही हुआ है।
अभी मैच चालू हुआ है। अरे वाह, और ठंडा में जमीन के ऊपर बैठ के तुम लोग खेल रहे हो, तुम लोग को ठंडा नहीं लग रहा है?
नहीं।
नहीं।
करो करो दो दो दे। अरे मेरा है क्या है?
तो इस मैच का रिजल्ट लगभग 1 घंटे बाद आएगा, तो 1 घंटे तक अगर मैं रिकॉर्ड करूँगी तो मेरे फ़ोन का स्टोरेज फुल हो जाएगा। बच्चों के सॉक्स इतने गंदे हो गए हैं, जब तक मैं गर्म पानी में अच्छे से उसको सोक नहीं करूँगी ना, बिल्कुल भी वो साफ़ नहीं होंगे। चलो हाथों हाथ काम कर लिया जाए यार। सर्दियों में खाने का तो मज़ा है, लेकिन जिनको खाना बनाना पड़ता है ना उसके लिए तो सज़ा है। लेकिन मुझे अब अपने ही हाथों का खाना अच्छा लगता है। सो आज सोचो कि इतना सारा भर भर के मैं सरसों का तेल क्यों डाल रही हूँ, आपको अभी पता चलेगा। इसको बंद करके रखती हूँ। आज बनेगी मछली। आज बहुत दिनों बाद हम लोगों के घर में मछली बन रही है। आज मुझे ही खाने का मन था तो मैंने पवन को बोला था कि आप ले आना, तो वो ऑफिस से आते टाइम लेके आए हैं बस, क्योंकि इसमें जाएगा ढेर सारा हल्दी और ये सेंधा नमक। प्लीज़ अपने रेगुलर नमक को आप सेंधा नमक के साथ प्लेस करें या फिर मिक्स करके खाएं, बहुत बेनिफिट मिलेगा आपको। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें हल्दी, भैया मेरे किचन में ना चिमनी है ना फ़ैन है, तो मेरे लिए ये किचन टिप तो वरदान है। तो गैस को फ्लेम को कम करूँगी एंड ये मछली महाराज जाएंगे तेल के अंदर। ये देखो छींटे बहुत कम उठते हैं, आप ज़रूर ट्राई करना। तो आज क्वांटिटी ज़्यादा है नहीं क्योंकि मैंने बोला था कम लेके आना आप।
और कब से मैंने कपड़ों को धो के रखा था, क्योंकि पानी अगर मैं नीचे इस तरह से कपड़े डाल दूंगी तो फिर नीचे जो शॉप वगैरह है वो आके बिल्कुल चिल्लाने लगते हैं, कपड़े अपने हटाओ आप।
चलो यहाँ पे मैं मसाला रेडी करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, हल्दी, जीरा, प्याज ज़्यादा लिया है, लहसुन और मिर्ची। मिर्ची मैंने ज़्यादा ली है क्योंकि मुझे आज बिल्कुल तीखा खाने का मन हो रहा है। इन सब का एक फ़ाइन पेस्ट बनाऊँगी। तो चलो काम भी ख़त्म हो गया, ख़त्म तो नहीं हो गया, बस लगभग जितने काम थे वो मैंने निपटा लिए हैं। तो ये मसाला को मैं इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छे से भूनना है। यहाँ पर मैं बैगन का भरता बना रही हूँ। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी है, मैं शेयर नहीं कर रही हूँ आप लोगों के साथ में। और यहाँ पे मैं बैग पैक कर रही हूँ। आप सोचो कि बैग किस लिए पैक हो रहा है, आपको पता चलेगा बैग किस लिए पैक हो रहा है। तो फटाफट मैं एक तरफ खाना भी बना रही हूँ, इधर काम भी कर रही हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल समय नहीं मिल रहा था और कल मुझे सुबह सुबह निकलना है, तो सुबह में बिल्कुल टाइम नहीं हो पाएगा। और ये देखो कितना अच्छा स्लो मोशन में कितना अच्छा सा इफेक्ट आया है। तो आप लोगों को देखने में ज़रूर मज़ा आता होगा, हमें बनाने में आए चाहे ना आए। तो मसाले भून चुके हैं, मैंने यहाँ टमाटर, नमक और यहाँ पे गर्म पानी को ऐड कर दिया है जितनी मुझे ग्रेवी चाहिए थी।
गई थी। अब यहाँ पे टॉपिंग करूँगी लॉट्स ऑफ धनिया पत्ता। एक बार इसको मिक्स कर देना अच्छे से।
मछली और चावल को एंजॉय किया जाएगा। तो जब तक चावल बन रहे हैं ना, मैं अपना फेस मसाज कर लेती हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ अपना फेस मसाज शेयर करूँगी, क्योंकि बुढ़ापा आ रहा है, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना। सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी मैं क्या कौन सा फेस मसाज इन दिनों, मसाज क्या होता है, मसाज कर रही हूँ। तो सबसे पहले पर्दी टांग दो यार, सर्दियाँ बढ़ चुकी हैं बहुत बहुत। अब लग रहा है कि हाँ दिसंबर का महीना आ चुका है। तो कहाँ कहाँ पे कैसी ठंड है कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर।
देखिए गला हुआ आइसक्रीम।
हाँ ये देखो, इस लड़का का आदत है ना, आइसक्रीम लेके आया था कि मैं खाऊंगा, और इसको पता है कि आइसक्रीम मेल्ट हो जाती है हम लोगों के डीप फ्रिज में, पता नहीं ऐसे तो बहुत बर्फ़ जमती है लेकिन आइसक्रीम नहीं जमती है, क्या लॉजिक है। तो ये बिल्कुल पानी हो गया है 2 आवर्स लेटर के बाद में। ये सूपी आइसक्रीम कैसा लग रहा है अरु?
अच्छा तो है,
अच्छा लग रहा है। आइसक्रीम तो किसी भी फॉर्म में हो लोगों को अच्छा लगेगा ही लगेगा।
आइसक्रीम अच्छा होता है, आइसक्रीम को कौन बुरा बोल सकता है।
बाप रे। तो सबसे पहले hello friends, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सारे सारे फ्रेंड बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। एंड बाय the way, आज बहुत दिनों बाद मैंने ये सांगरिया की कुर्ती पहनी है। Just love this pink kurti, मुझे बहुत पसंद थी जब मैंने ली थी। तो पहले मुझे लगता था सांगरिया के कलेक्शन बेटर हुआ करते थे अभी के कंपेयर में। तो सबसे पहले आप कोई भी ऑयल या फिर आप कुछ भी जेल वगैरह ले सकते हो। आज मैं जेल से कर रही हूँ, मैं ऑल्टरनेटिव डेज पे करती हूँ। एक दिन बिंदी को मैं फिलहाल यहाँ चिपकाती हूँ, एक दिन मैं फेस ऑयल को यूज़ करती हूँ, एक दिन मैं इसको जेल को यूज़ करती हूँ। तो भी स्प्रे आपने अगर तेल से करो तो इसकी ज़रूरत नहीं है, बट जेल से करो तो थोड़ा सा अगर आपका चेहरा गीला रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। करेंगे नेक्स्ट से। जब ऊपर की तरफ जाएगा ना तो प्रेशर मीन्स ऊपर की तरफ आप जाओगे ना तो प्रेशर ज़्यादा रहेगा, आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर भी नहीं देना, बहुत कम प्रेशर भी नहीं देना है। 5 से 6 बार आप अपने फिंगर को इस तरह से रखना है एंड ऐसे
आर्कियोलॉजिस्ट की एक टीम यहाँ आकर इस बची खुची विरासत के संरक्षण का काम
रिलैक्स करना है, स्लोली डाउन। फिर यहाँ पे रखना है 3 से 4 बार,
बिखरे हुए अवशेषों की खोज करके भगवान बुद्ध को एक बार
स्लोली स्लोली डाउन। फिर यहाँ रखना है। ये जो मैं आपको बता रही हूँ ना, ये डबल चिन की अगर आपको प्रॉब्लम है, डबल चिन है आपका, तो ये बहुत हेल्प करेगा उसको रिड्यूस करने में।
दोनों हथेलियों को आपको चिन के नीचे रखना है एंड अपने सर को आपने नीचे डाउन करके रखना है। आप जैसे वीडियो में डेमो देख रहे हो, हथेली को कान के पास लाना है, फिर स्लोली आपने डाउन कर देना है। हर एक जो भी स्टेप है आपने 5 to 6 time at least आपने रिपीट करना है। ये बहुत जल्दी फाइन लाइन्स अगर दिखते हैं आपके इस एरिया में पर्टिकुलर तो बहुत जल्दी वो कम हो जाएंगे। बस हाथों को आपने अपनी ठुड्डी पे यानी चिन पे रखना है एंड इस तरह से नोज़ के पास में लेके जाना है।
आपको हमेशा प्रेशर जब ऊपर आप अपने हाथों को लिफ्ट कर रहे हो तो थोड़ा ज़्यादा रहेगा एंड डाउन होते हुए बिल्कुल कामली एंड रिलैक्स होकर अपने हाथों को डाउन कर देना है। फिर हमने चिन के पास में हाथ को रखेंगे एंड नोज़ के दोनों मीन्स मिडल में नोज़ के लेके आएंगे एंड दोनों हाथों को इस तरह से वर्टिकली कान के पास में लेके आएंगे। ये बहुत अच्छा प्रोसेस है अगर आपका चेहरा उम्र के पहले ढीला हो गया है। फिर नाक के पास में हम नाक को अपने पिंच करेंगे 5 to 6 time. ये पफी आईनेस है, पफी आई है आपकी, अगर डार्क सर्कल्स है तो उसको रिड्यूस करेगा बस अपने रिंग फिंगर से, क्योंकि आपके पास क्या जो स्किन रहता है बहुत पतली रहती है। तो धीरे धीरे आपने इस तरह से पहले क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज करना है। हर एक प्रोसेस आपको सेम करना है, मीन्स 5 टाइम अगर आपने ये किया तो 5 टाइम आपको वो करना है। उसके बाद में यहाँ पे मैं आईब्रो को इस तरह से मसाज कर रही हूँ। ये आपका अगर स्ट्रेस है, डिप्रेशन है तो उसमें भी बहुत ज़्यादा वर्क करता है। फिर आईब्रो का आपने पिंच करना है। ये मैंने एक वीडियो में देखा था, मैंने करना स्टार्ट किया एंड मुझे बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट मिले हैं, तो प्लीज़ आप भी ट्राई करिएगा। उसके बाद में फॉरहेड में आपने इस तरह से 3 फिंगर को रखना है एंड अपने जो एयर है उस तक लाना है। ये भी फाइन लाइंस को, फाइन लाइंस बेसिकली जो आप देखोगे कि आपके चीक में या फिर चिन के आसपास में होता है, हाथों को अपने जिगजैग मोशन में आपने करना है मूव। सो आपको अपने 30s के बाद कोई भी एटलीस्ट आपको स्टार्टिंग में अगर आप वीडियो देख के करोगे ना, आपको थोड़ा यूज टू होने में टाइम लगेगा, फिर धीरे धीरे आप हैबिचुएटेड हो जाओगे तो हार्डली ये 5 मिनट्स लेता है। तो आप अपने स्किन को इतना तो दे ही सकते हो। हेल्दी खाओ, पानी पियो एंड एक फेस मसाज, फेस योगा आप शामिल करो तो देखोगे आपको विजिबल रिजल्ट मिलेंगे। एज को हम नहीं रोक सकते हैं, बट छोटे छोटे स्टेप को फॉलो करके हम कई बहुत हद तक अपने आप को यंग और फिट रख सकते हैं। तो फिट और यंग रखने से मतलब है आप अपने माइंड को भी हेल्दी रखें, पॉजिटिव सोचें। जब तक पॉजिटिव नहीं सोचोगे कोई भी नुस्खा, कोई भी रेमेडी, कोई भी डाइट आपके लिए वर्क नहीं करेगी। तो जैसे जैसे आप वीडियो में डेमो देख रहे हैं उस तरह से आपने कंटिन्यू करना है। आपने जॉ लाइन को पिंच करना है। अगर आपकी जो चीक से वो ढलक गई है, आपको उसको अपलिफ्ट करना चाहते हो तो ये process 5 to 6 time each cheek पे आपने करना है। This is one of the best मैं बोलूँगी फेस लिफ्टिंग योगा। आपको अपने फिंगर को इस तरह से टेम्पल के फॉर्म में रखना है। मैं थोड़ा जल्दी दिखा रही हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो। एंड अपने कानों तक खींचते हुए ले जाना है। अपने पूरे फेस पे आपने डैबिंग मोशन में करना है। इससे ब्लड का सर्कुलेशन बहुत बहुत अच्छा होता है। आपको मैं एक ड्रिंक बताऊंगी, उस ड्रिंक को आप डेली पियो, आपके फेस पे ना आपको लालिमा आभा ज़रूर दिखेगी। तो ये मेरा फेस है without makeup, no filter, with normal camera.
चलो फेस मसाज तो हो गया, अब इसको जगह पे रखते हैं एंड खाना खाते हैं।
अच्छी जिसे क्लाइंबिंग खुदा कहते हैं। और ये हमारी नई डिस्कवरी पाकिस्तान और अफगानिस्तान ही नहीं बल्कि पूरे जनूबी एशिया की तहजीबी विरासत के लिए बहुत काम किया है और इसके वास्ते हम हिंदुस्तान को इस खोज का आधा हिस्सा दे रहे हैं।
बहुत ज़ोरों की भूख लगी है यार, लेकिन आप ये करके देखना आपके फेस में विजिबल चेंज लगेंगे। मेरे कैमरा में कोई फिल्टर नहीं है, कुछ भी नहीं, नेचुरल है बिल्कुल। मेरे चेहरे पे कोई मेकअप नहीं है, बस अभी मैंने ये 15 दिनों से करना स्टार्ट करा है एंड आपके फाइन लाइन्स, रिंकल्स बहुत जल्दी जाएंगे। एंड मैं एक एक्सरसाइज भी शेयर करूँगी, उससे भी आपकी स्किन बहुत हेल्दी ग्लोई बनेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर साहब।